जय काल भैरव जय घोरा। मैं तांत्रिक दैत्य आप सबका स्वागत करता हूं इस वीडियो में। और आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बहुत कुछ जानने को मिलेगा, बहुत सारी जानकारी मिलेंगी। आज हम बात करेंगे आत्माओं की दुनिया की। जो आत्माओं का लोक होता है, लोक का अर्थ ये नहीं होता कोई ताला नहीं, लोक लोक हम कहते हैं किसी दुनिया को, किसी ऐसी दुनिया को जैसे पाताल लोक, मृत्यु लोक, आकाश लोक, <laughs> इसी प्रकार लोक। तो लोक का अर्थ हुआ आत्मा लोक, यानी कि जब इंसान आधी मृत्यु अवस्था में होता। आधी मृत्यु अवस्था क्या होती है? बड़े बड़े विद्वान जो है आज के समय में यूट्यूब पर बैठे हैं, बहुत बड़े बड़े विद्वान प्रवचन देते हैं, गीता पढ़ते हैं, महाभारत पढ़ते हैं, वेदों को पढ़ते हैं, परंतु पढ़ने से रट सकते हो, ज्ञान तो मिलता नहीं है। श्लोक पढ़ सकते हो परंतु ज्ञान नहीं मिलता है। ज्ञान तो सुनने की अवस्था से मिलता है, और सुनने की अवस्था क्या है इसे जानने में लोगों की जो है आयु खत्म हो जाती है। तो ज्ञान को एक सहजता से प्राप्त किया जा सकता है। ये एक सुंदर ध्वनि है, एक सुंदर सुगंध है और मनुष्य आनंदमय है। ये ज्ञान है। जय काल भैरव जय घोरा, ओम हठ ह्रीं मृदाय नमः। तो आज हम बात करेंगे आत्माओं की दुनिया। कई बार सपने में होता है कि कोई मनुष्य सो जाता है तो सपने में देखता है कि अजीब सा कोई जानवर उनका पीछा कर रहा है, कोई शैतान, कोई प्रेत, कोई भूत उन्हें मारना चाह रहा है, उन्हें कष्ट पहुंचा रहा है, और अपने ही सपने में वो मनुष्य भाग रहा है। असल जिंदगी में वो मनुष्य इतना तेज नहीं दौड़ सकता, परंतु सपने में उसकी रफ्तार सौ किलोमीटर प्रति घंटा है। वो पहाड़ियाँ कूद रहा है, झरने कूद रहा है। ऐसा कैसे संभव है? देखो, महाभारत में श्री कृष्ण भगवान कहते हैं, आत्मा जो होती है इसके इसे चोट नहीं लग सकती, इसे मारा नहीं जा सकता, ये नश्वर है। जैसे कि उन्होंने कहा है, नैनम चिंदंत शस्त्राणि नैनम दहति पावका, न चैनम कले दहंताबो न शोषति मारुता। कृष्ण भगवान कहते हैं महाभारत में, आत्मा को कोई वध नहीं कर सकता, इसका नाश नहीं कर सकता, आत्मा अजय अमर है। तो जो आत्माओं का लोक होता है, मृत्यु लोक अलग है, पाताल लोक अलग है, आकाश लोक अलग है, और आत्माओं का जो लोक होता है वो अलग है। ये लोक कहाँ है? जब इंसान जिंदा रहता है, शरीर में हूँ मैं, जिंदा हूँ, मैं समझा रहा हूँ, मेरी बात को बहुत गहराई से समझना। जो लोग भी मेरी वीडियो देखते हैं, मेरा एक निवेदन रहता है कि इस वीडियो को इतना ध्यान से देखना, अगर तुम सच में कुछ सीखना चाहते हो तो तुम एक किसी भी वीडियो में तुम्हें जानकारी जरूर मिलेगी, और ये जानकारी तुम्हें कोई नहीं देगा, भटकते रह जाना। ये वीडियो के माध्यम से जानकारी दे रहा हूँ, बहुत ही ज़रूरी जानकारी है।
कुछ क्रियाएँ ऐसी होती हैं, तुम्हें जब ये पता ही नहीं आत्मा लोक होता क्या है, तो यदि तुम्हें किसी कोई अकाल मृत्यु मर गया हो और कोई आदमी तुम्हारे पास आए और कहे गुरुवर, मैं ये बात अपने साधकों से कह रहा हूँ, जो मेरे साधक सीखते हैं मुझसे तांत्रिक विद्या, उनके लिए बात है, और जो वैसे सुनने वाले हैं वो सुनते रहें। मान लो तुम्हारे पास कोई कोई व्यक्ति आए और कहे गुरुवर मेरी माँ या मेरे पिता या मेरा भाई अकाल मृत्यु को प्राप्त हो गया, क्या मैं उससे बात कर सकता हूँ? क्या आप मुझे कुछ बता सकते हैं उसकी स्थिति कैसी है? उस स्थिति में तुम्हें बात करने के लिए आत्माओं को जो लोग, आत्मा की जो दुनिया होती है, वहाँ का एक कोतवाल होता है। कोतवाल जैसे पुलिस होती है, जैसे एक कोतवाल होता है पुलिस थाने में, उसका वो होता है, या एक जेल होती है उसके अंदर जो है एक कोतवाल होता है, और हमें किससे मिलने जाना पड़ता है तो हम वहाँ पूछते हैं, तो वो जाके अंदर से उसे बुला के लाता है, तो हम एक स्थान पे हम मिलते हैं और बात करते हैं। इसी प्रकार आत्माओं की एक दुनिया होती है, ठीक है, वहाँ पर भी एक कोतवाल होता है। धर्मराज एक होता है यम, यमराज, एक होते हैं धर्मराज। हो सकता है कुछ लोगों को पता हो, कुछ को ना पता हो। अब मैं ये बात बताऊंगा तो घंटे लग जाएंगे। धर्मराज कौन है? तो जो धर्मराज होते हैं उनके द्वारा जो है ये व्यवस्था बनाई जाती है। तो जो कोतवाल होता है आत्माओं की दुनिया का, उससे संपर्क साधा जाता है, और वो कोतवाल यदि तुम्हारे पास कोई सिद्धि है, अपनी सिद्धि की मदद से, किसी भी देवी की मदद से तुम उस कोतवाल को आदेश करते हो, और जो व्यक्ति अकाल मृत्यु मरा है वो उस दुनिया से बाहर आता है, उस दुनिया से बाहर आता है, कोतवाल लेके आता है, और उसे हम ले आते हैं और उससे हम बात करते हैं। हम चाहें तो उसे मृत्यु लोक में छोड़ सकते हैं आत्मा को, चाहें तो हम मृत्यु लोक में भी छोड़ सकते हैं, चाहे तो हम उसे आत्माओं के लोक में भी छोड़ सकते हैं वापस, क्योंकि कुछ कुछ आत्माएं मृत्यु लोक में भटकती हैं, जो प्रेत योनि में चली जाती हैं और भटकती रहती हैं, जो कोतवाल के हाथों लग जाती हैं, यानी कि जो सही समय पे, जैसे कोई अकाल मृत्यु मरा तो एक एक प्रकार का सिस्टम है ये, यानी कि भगवान ने भी ऐसी पुलिस बनाई हुई है, जैसे कोई अकाल मृत्यु मरा तो तत्काल उसे पुलिस ढूंढती है, यानी कि धर्मराज यमराज की पुलिस होती है, इनकी अपनी फोर्स होती है, ये उन्हें ढूंढती है कहाँ है वो, मृत्यु लोक में कहाँ भटक रहा है। ये आत्मा छुपती फिरती रहती हैं, फिर अचानक से पकड़े जाते हैं और उन्हें आत्माओं के लोक में डाल दिया जाता है। ठीक है, तो आत्माओं का लोक होता है, कुछ वहाँ मरने के पश्चात पहुँचते हैं और कुछ वहाँ जीते जी। अब होता क्या है, हम बहुत गहरी बात बता रहा हूँ, भगवान जाने तुम्हारे समझ आएगी कि नहीं आएगी, पर बता देता हूँ।
तो जो आत्माओं का लोक होता है ये दो हिस्सों में बटा हुआ है। दो हिस्सों में कैसे? इसके ये दो हिस्से हैं और एक इसका एक हिस्सा है। मेरी बात तुम्हारा दिमाग को चकरा देगी, लेकिन समझना। एक हिस्सा है जहाँ आत्माओं का लोक होता है, जहाँ मरने के पश्चात आत्मा जाती हैं, जो अकाल मृत्यु मरते हैं, ठीक है। एक हिस्सा है जहाँ जो लोग जिंदा होते हैं, सो रहे हैं, यानी कि निंद्रा में है, आधी मौत, यानी कि कहते हैं नींद को मौत की बहन बताया गया है। जो नींद होती है इसे कहा गया है कि ये मौत की बहन है, मौत की बहन है। तो जब इंसान सोता है तो वो आधी मौत में होता है, यानी आधा मरा होता है, आधा जिंदा होता है, आत्मा उसके शरीर में नहीं होती। तो वो जो आत्मा जाती है, सपना जो हम देखते हैं, वो उसी आत्मा लोक में जाती है जो जीवित आत्माओं का लोक है, और दूसरा लोक है मृत आत्माओं का। तो ये दो लोक हो गए। और ये जो दो लोक हैं इनमें आपस में एक रास्ता मिलता है, यानी कि जो मरे हुए लोगों की आत्माएं होती हैं, अगर वो किसी को जानती हैं तो इसी लोक के माध्यम से वो आपस में बात कर पाती हैं। तो ये जो रास्ता जुड़ता है, ये जो तीसरा हिस्सा बनता है, ये ही बड़ा लोक कहलाया जाता है। ये बड़ा लोक होता है, ठीक है, जीवित आत्मा लोक का भी और मृत आत्मा लोक का भी। ये एक बड़ा लोक है, यानी कि एक संग्रह है, बड़ा चक्र है। इसमें सब कुछ है, सब कुछ, पूरी धरती ब्रह्मांड, सब कुछ समझना इसमें एक प्रकार से। इसमें ही तुम्हें स्वप्न आते हैं, इसके अंदर ही तुम पे हमले होते हैं, इसके अंदर ही तुम्हारे सपने में तुम्हारा पीछा बुरी बुरी आत्माएं, प्रेत आत्माएं, कोई जानवर, शेर, चीता करता है। ये जो तुम सपने में डर जाते हो, कोई अजीब सी चीज़ है, या तुम किसी बिल्डिंग पर खड़े हो, गिर गए हो, तुम्हारी आँख खुल गई है, तुम गाड़ी से गिर गए हो, तुम कोई घटना देख, तो वो सब यहीं होता है, वो सब यहीं होता है, ठीक है। ये समझ लेना एक ऐसा तुम्हारा इलाका है, एक ऐसा लोक है जहाँ पर अच्छी बुरी दोनों चीज़ें आती हैं। जो मर चुकी है आत्माएं, प्रेत, भूत प्रेत, जो उनका लोक है, जो यहाँ बंदी, वो भी यहाँ जा सकते हैं, उन्हें भी पूरी छूट है। और जो तुम जिंदा हो, तुम्हारी जिंदा आत्माओं का लोक है, वो भी यहाँ जा सकते हैं। तो ये घटनाएँ सपने में इस प्रकार होती हैं। और ये समझने में ही शायद तुम्हें समझना है, कोई गारंटी नहीं है कि तुम्हें मेरी बात समझ आएगी, क्योंकि मैंने जैसे बताया है तो मैंने तो प्रयास किया है कि तुम समझ जाओ मेरी बात को, पर ज़रूरी नहीं है मेरी बात हर व्यक्ति के समझ आए। मैं सिर्फ प्रयास कर सकता हूँ तुम्हें समझाने का। तो ये लोक हो गए हैं, ठीक है। अब उन साधकों को जो मुझसे सीखते हैं उनके लिए मेरा क्या संदेश है? अगर किसी प्रेत आत्मा को कोतवाल, धर्मराज का कोतवाल, धर्मराज की पुलिस बंदी बनाती है। तो जो लोग मर चुके हैं, मृत्यु, जो जिन्हें मृत्यु प्राप्त हो चुकी है, उनका जो आत्माओं का लोक होता है, जिसे प्रेत लोक, आत्मा लोक, कुछ भी कह दो इसे, इस हिस्से को, उस हिस्से में जाती है। ठीक, उस हिस्से में ना बंद कर दिया जाता है ताकि वो धरती पर ना भटक सकें। तुमने देखा होगा बहुत सारी पिक्चर और बहुत सारे नाटकों में, भारत के बहुत सारे ऐसे नाटक आते हैं जहाँ पर तुमने देखा होगा कि भाई कोई आत्मा है और कोई पादरी है, कोई जीसस को मानने वाला है और क्रॉस रखता है हाथ में, वो कुछ अजीब से मंत्र पढ़ता है और आत्मा में से रोशनी निकलती है और वो गायब हो जाती है। कहते हैं ये मुक्त हो गई। मुक्त नहीं हुई, वो आत्मा लोक में चली गई। आत्मा लोग, कोई शैतान है किसी के अंदर मंत्र पढ़ रहे हैं, या तुमने कोई पिक्चर देखी होगी, ऐसी ऐसी पिक्चर आती हैं जिसमें भूत है और फिर उसमें हीरो जो है हनुमान चालीसा पढ़ रहा है और वो जो एकदम भूत निकल जाता है, तो वो जो आत्मा है, प्रेत आत्मा कहाँ जाती है? वो इसी आत्मा लोक में चली जाती है। अभी तो उसका समय पूरा होना है, जितनी उसकी उम्र है वो पूरी करेगा। अगर उसकी उम्र पूरी हो चुकी है फिर भी वो वहाँ फंसा पड़ा है प्रेत लोक में, फिर भी वो प्रेत योनि में फंसा पड़ा है, तो उसके पश्चात जो है धर्मराज निर्णय करेगा। धर्मराज फिर उसके न्याय होगा, उसका न्याय भी होता है। न्याय किस पर? ये जो धर्मराज यमराज होते हैं ये न्याय करते हैं, धर्म अधर्म, इसने क्या किया, धर्म क्या किया, धर्म क्या किया, उसके अनुसार इसे सजा मिलती है, नरक में जाएगा या स्वर्ग में जाएगा। अच्छा, नरक स्वर्ग के बारे में बहुत कम वीडियो पड़ी हैं यूट्यूब पर, ज़्यादा ज्ञान नहीं दिया गया है क्योंकि ज्ञान है नहीं ना। बड़े बड़े बाबा जी बन के बैठे हुए हैं गद्दी पे, ज्ञान नहीं है। ऐसे ऐसे मूर्ख बैठे हैं जिन्हें ये भी नहीं पता काल चक्र क्या होता है, और बड़े बड़े प्रवचन देते हैं। बहुत ही जल्दी एक नई वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा धर्मराज न्याय कैसे करता है, प्रेत आत्मा, आत्मा, आम इंसान की आत्मा, भूत प्रेत, इन सब का हिसाब किस प्रकार होता है, कैसे लिखत पढ़त होती है, इनकी पेशी कैसे होती है धर्मराज के सामने, और धर्मराज न्याय कैसे करता है, और कितने प्रकार की सजाएं हैं, नरक में किस कार्य से, कौन सा कर्म करने से कौन सी सजा मिलती है, सजा किस किस प्रकार की सजाएं हैं, वो वीडियो जल्दी आएगी। अगर इस वीडियो को तुम लोगों ने अच्छा लाइक किया और इसमें बहुत अच्छे व्यू आए और मुझे लगा मेरी मेहनत सफल हो गई है इस वीडियो को बनाकर, तभी मैं नरक स्वर्ग और धर्मराज के ऊपर वीडियो लाऊंगा। जय काल भैरव। अब मैं आप सबसे आगे।